लास्ट रेक्चर में आपका पढ़ रहे थे ट्रांजिस्टर के बारे में ठीक है ट्रांजिस्टर के बारे में अपने उसके जो सिंबल्स थे वो किये थे और उसकी वर्किंग की थी आता है ठीक है लेकिन जो आपके टायओड है और जो सेमिकつटर जो अपने किये थे ठीक है वो जाला इमकोटैंट है ठीक है next आपका करते हैं थायरिस्टर जो होते हैं आप इसके अंदर क्या होता है ट्रांजिस्टर आपने पढ़ा दा ट्रांजिस्टर के अंदर त्री जो होते हैं वह आपके आपके अंदर आपके तीन जंक्शन बनते हैं और चार मतलब पी एन पी एन और अपी एन पी ठीक है ऐसे ही क्या होते हैं अलग-अलग मैटिरियल इसके अंदर एड किये जाते हैं इसको बोलते हैं एस शीआर भी भोलते हैं को शना आता है एज एस शीआर ठीक है तो यह सीआर का मतलब भी तारिश्कुर होता है और इसका फूल फोर्म आएगा सिलिकन Silicon । रल्यकिवाइर ठीकेट। इनकुनर्ट अ काते हैं, य्लिक्वाइर, पैजकों कि बिएक ना लगता है, सीञैकों कि भुज़िय करेकों कि ना लेकिवाइर, ठीक क्वाइर पॉसिचन आ पूसिचन आ सकते हैं, विध एको, वट इस तो यह होते है एक फोर लेयर लाइक पी एन पी एन ठीक है ऐसे यह लेयर रहती है पी एन पी एन यह इसके अंदर क्या होता है इसके अंदर थ्री एलेक्ट्रोड होते हैं एक फी एलेक्ट्रोड लेकिन एलेक्ट्रोड कितने आएगे इसके अंदर भी तीन ही आईए ठीक है एक तो होगा एनोड ठीक है एक तो एनोड होगी दूसरी होगी एक एथार्ड और एक होगा इसके नदर कंट्रोलर जैसे मैंने आपको पहले बताया था ठीक है कि कंट्रोल करना है इसमें जा इसको बहु सकते हैं एक गेट कब अपन होगा तब क्लोज होगा उसके हिसाफ से यह फूरा जो कंट्रोल करेगा ठीक है ड़। तो होते हैं यह बहुत सारे काम आते हैं है को कि एक कंट्रोल के मतलों मुत रो पनाएं तो यह कि अंगर हम टनी ह्यूसे को सफ़ाई को आप करना है तो के काम को सकते हैं तो यह यह जो गेट है as a controlling device यह काम करता है as a controlling button ठीक है जा controlling medium जो है वो इसको gate control करता है element लिज देता हूँ मैं ये परण करते हैं ठीक है तो तीन चीज़े होते हैं इसके अधर तीन terminals होते हैं तीन electrode होते हैं एक तो anode होता है एक होता है Gator, ठीकश इसको बोलते है, is called Silicon controlled rectifier, it is called Silicon controlled rectifier, ठीकश रेक्टिफार, अब यहाँ पर क्या होता है, तो यह काम कहाते हैं तो यह काम आते हैं इस को डिरेक्ट डीसी में करने के लिए इसके अंदर एक गेट होगा और एक होगा रिक्टिफार और यह जो है सारे टर्मिनाल जोंगे तो यह को के रिक्यां च्राइब करने के लिए उसके बाद कुंट्रोलिंग असाइब आए हूए उसको अपने कान्ट्रोल करना मतलब कि पाउर कित्नी देली है यह भी अब किसी चीज़ को पंक्ता है और कि इसी होगा याब है बावर कितनी मोटर है इसको अधिने उसकी तो ये और सकते है तो नहीं हो सारी ब्याकार सब्सक्राइब करना है तो भी यही काम करेगा ठीक है यहां पर भी कोई रिले आती है ना रिले कहीं भी यूज होती है वो सारी रिलेज के अंदर ही होते हैं एक सिस्टम होता है अरे लाइक को इसके अंदर क्या कहा चीजिदिया आती है सबसे पहले उसकी चार लियर्स होती है वन टू थ्री और फॉर लियर्स होती है उसके अंदर बर सेब्सेगल प्लाइब होती है फिर यहां पर यहां के एक सबसे ज़्यादा गाताया और उसके वाद जयादा है मैं नीए यहां पर गया है एक तीसरा एक तो यहां पर क्या है अब गेट है एक एक कैथोड है थे आधा है और यहां पर यह क्या गया है एक गेट यहीं व्लाइब करेगा कितना करेंट करना है कितनी energy power supply देनी है feeding control करेगा है कितनी power supply देनी है और कितना जो है उसका working होनी है तो सबसे पर आपको पता होना चाहिए थारिस्टर की construction कैसी होती है इसके अदर चार होते है PN पीन ठीक है और नीचे सबसे नीचे जो N है उसके साथ cathode connected होती है और उसके उपर जुपती है उसके साथ gate connected होता है और सबसे उपर जुपती है उसके जाथ an odd connected होता है next question आता है symbol symbol कैसा रहता है तो यहां पर सबसे पहले यहां से start करना है सबसे पहले आपका क्या रहता है जैसे आपका वह था डायोर था ठीक है डायोर्ड बनाना हे यह तो घर डायोड के साथ है लेकिन अगर आपने बनाना है तो इसका सिंबल कैसे बनेगा आपने यहां पर क्या बनाना है एक गेट ठीक है यह क्या है गेट गेट क्या करेगा कि इतना करण्ट जो है वो चलाना है इसके अंदर से तो यहां पर क्या है पोजिटिव मतलब के अनौड यहां पर क्या है नेगिटिव मतलब के कैथोर्ड और और यहां पर क्या आगया एका gate ठीक है तो यह तीन चीज़े होती है इसके अंदर तीन डर्मिनल्स और बाकी सारी लेयर्स कैसे होती है ऐसी होती है PN PN ठीक है तो चार लेयर्स होती है इसके अंदर ऐसे यह वर्ट करता है ठीक है पॉस्चन आएगा एप्लिकेशन कहां कहां यूज होता है ठीक है नैस्ट पॉस्चन आएगा आपको यह चीज़े याद रखनी है की इए पावर फ्रीट को शणल करता है और और एसी को डी सी में भी 律ट करता है ठीक है ठीक Chat एसी हुथ हैं ठीक है धीकन चैजिकन पर्टज रेक्टिब रहे!" यह आगया इसका सिम्बल तो पूंआया ठीक है इस इदा आपने उससे क्या कर दिया लाइट को डिम कर दिया ठीक है फैन को स्लो करना फास्ट करना अब जहां दो आपको एक चीज बताता हूं कि जब आप फैन को स्लो करते हो तो उस कंडिशन में वह एलेक्ट्रिसिटी की ज्यादा करता है ना के जब आप पास्ट रखोगे उसको तो वह कम करेगा जब आप थैरिस्टर से सिलिकन कंट्रोल रेक्टी कर इसको स्लो कर दोगे कम कर दोगे तो वह ज्यादा करना ऐसे ही लाइट इमर्स हैं अगर आप भी जैरिस्टर करांट की सप्लाई को बढ़ा देते हैं जिससे वह उसको जो ओवर गम कर सकते जितना जो उसके उपर प्रसेश वाग्राए ठीक है उसके बाद मैक्स आता है तीसरा इसके उपर और क्या काम है सर्थों मोटर्स के अंदर जाओ मोटर्स के अंदर जो है स्पी स्पीड रेगुलेशन के, लिए मोटर, स्पीड, रेगुलेशन, कितनी स्पीड कम जाजा करनी है, तो भी किसे होता है, थारिस्टर से, जिलिकन कंट्रोलर रेक्टिफायर से, मोटर की स्पीड, वो तो फैन के अंदर ही आगा है, ठीक है, उसके बाद ये बैटरी सरकेट के अंदर भी यूजल होती है, आटमेटिक बैटरी चार्चिंग सरकेट, अजिए अनदर भी आपके क्या जूझ करते हैं, सिलिकन कंट्रोल रेक्टिफायर यूज करते हैं, ये सारी इसके अप्लिकेशन, से कुस्ट्चन आएगा, कि अधार्प्लिकेशन ओख थैरि होता है इन सब चीजों के अंदर विसके बाद एमर्ईंसी के अंदर लाइट को बंद करना पड़ा जाये को आपके तो एमर्जंसी कंडिशन में जो लाइट होती है उसके अंदर भी यही यूज होता है लाइट्स जलती है या कुछ और ऐसी चीज़ होती है ठीक है उन सभी के अंदर भी यही यूज होता है थायरेस्टर सिलिकन कंट्रोल रेक्टिफायर ठीक है तो उसके बाद और बहुत सारी चीज़ है जब लाइक रेगुलेशन कहीं भी हो इलेक्ट्रिसिटी की तो यह थायर किसे काम कैसे करता है फ्रिंसीपल ओफ थारिस्टर अख की इसको करने का प्रिंसीपल क्या होता है क्रेशन तो यह अंदार्शन डिवाइज है फ्रिंसीपल ज़े अंडिरेक्शनल डिवाईस है इसके अंदर को यह से डारेक्शन फिक्ष नहीं है किसी डारेक्शन में इसने काम करना है तो यह जो ए एनोड को आपा क्या थोड़् से है इसका जो साफान कर दिए है व ए गनेक्ट है इस पर कैसे में कर सकते है मैं तो ये वर्ग कैसे आ इसका है जव शर्णी एंग्हें केंक्ट कर दिया जाता है वख श्रणीक्षेटीं अबूर्फ कंट्सक्राइब ंगार इस नेगिटिव जो है सर्किट नेगिटिव सप्लाई एड के अनोड विद पॉजिटिव सप्लाई ठीक है पॉजिटिव कर देते हैं नेगिटिव सप्लाई से कनेक्ट कर देते हैं जो गेट है वो क्या करेगा गेट इस यूज़ तो कंट्रोल अधा सप्लाई सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए का यूज़ करेंगे अपा सप्लाई सब्सक्राइब करेंगे वो कैसे करेंगे विद गेट ठीक है तो गेट के कारण ही को क्या करेगा आपका वर्क करेगा वो सारा जो है लोड को है तो इसके लिए सिलिकान कंट्रोल टेक्टिफ़ यूज़ किया जाते हैं इसके अंदर पी एंपी नंचन होते हैं यहां पर तीन जंक्शन यह एक दो तीन जंक्शन और इसके अंदर तीन जो है आपके क्या रहते हैं उन्थनद से च अन्दर decade इंज़ सप्लाई करते हो किसी का मतलग किसी सप्लाई के अंदर क्या कर दिया आपने जैसे कोई क्या है उसकोrov ifa एक क्कवरं का मालब है उसके इस यह फॉल्म इंडर क्या करते हैं वर हीटर के ओंपर जो आपके बटन किए होते हैं उस हीट को हीत कह रहने not today वो जो बन अ renewed a मुल नी को इस उसी कारण वनकितनी सप्लाप है उक यह साम के साफ़ एक बड़ती और चाहिएuire यह सारे अपके कंट्रोल होती है तो मैं पढ़ा झाले त्री स्क्रीकिस्ता आपके कांडी में इस के बहुत पॉल्डे這裡ade इस इसके इसन फॉइल से घ्रेजन और तो कॉश्चन आयता है दसनमबर में जिनल डायोड क्या होते हैं कुछ डायोड सारे सेम होते हैं ठीक है बस इसका सिंबल अलग है और यह स्पैशल के सिज में बना हुआ है चैनिज के लिए बना हुआ है तो डाइवड सारी से होते हैं उनकी जो डायग्राउड थे वह भी अपने बनाया था ठीक है डायग्राउड ऐसा ही रहता है लेकिन जो जिन्र डायवड है केस में क्या रहेगा ओए धूरावण में किस केस में कब्णक जा है ये करता है जब आपके फीस्टै कि electricity जो है ब्रेक कर गिया कैसे तो अब अगर वो जो नॉर्मल ट्रांजिस्टर होते हैं वो चल जाएगा अगर बहुत चाला electricity आजए तो दुबारा पा उसको यूज नहीं कर सकते लेकिन जिनल डायोड जो होते हैं यह दुबारा यूज किये जा सकते हैं यह कहां यूज होते हैं यहां पे breakdown prison के अंदर अगर ऑगर तो वो नॉर्म ट्रांजिस्टर होता हम पो क्या घरता है electricity को जब फो जलगया उसारी एलककर कर वा देता लेकिन अगर आतु सबस्व신 होनNever कर जाएगा इपके ज्ब्रेक्दार को फ्येंटर टायोड है तो ने कीनिसीवा दिक्कत प्र लेकिन यहां पे जिनर वोल्टिस जब उसको brake करना है ठीक है तब वो जब वोल्टिस आ जाती है प्रीन आ जाता है तब वो क्या करना है उसको ब्रेककर जाना है मतलब कि जिनर डायोड टूट जाएगा और इलेक्रिसिटी को ट्रांसफर होने से रोग लेगा ठीक है मतलब कि opposite direction में electricity नहीं आने चीए अगर normal diode होता वो क्या करता जल जाता और सारी electricity को उसमें से transfer करवा देता जो reverse voltage है reverse electricity है जो leakage है electricity की वो उसको झेल नहीं पाता लेकिन जिनन डायोड ये क्या करता है ये वो breakdown voltage होती है इसकी और ये ब्रेक कर जाता है ठीक है तो ये silicon से बने रहते हैं सारे लगबक silicon से ही बनाते हैं तो silicon diode है जो के बनायाता है extreme conditions के अंदर यहां पर breakdown की जुरूरत है ब्रेक्डाउन के लिए बनायाता है बाकि जारी चीजे सीम रही की सिरुफ सिंबल इसका ही वाला है ठीक है बाकि जितना भी diode के बारे में पड़ा था अपने पी अंच्छन के बारे में पड़ा था बाकि जारी चीजे सेम है ठीक है ये क्यों design किया जाता है ताकि sharp breakdown voltage पर ज कि इतनी voltage की उटपर अगर आप पोजी डैरेक्ड ने में voltage आ रही है तो वो क्या करेगा ब्रेक कर जाएगा वो फ्रूट जाएगा ठीक है तो यह है आपका जो जिन्नर डायाओ ठीक है जिन्नर voltage ऐसी voltage जिसकी उपर जाकर इसको वर्क करना है ठीक है तो यह होते हैं आपके रिजिन्न करने के लिए दस नंबर का वर्चन आया तो आपने डैफिनेशन लिखके उसके बाद क्या गरना है बाकि चाना जो डियोड के वारे में अब आने पढ़ा था सेंव हुआ है सबग्सांद इसके अंदर तो यह क्या करता है यह इलब पर यहां पर यह करता है और यह protection के लिए भी यूज होता है ठीक है protection मतलग है ऐसा कि अगर opposite direction में बहुत ज़दा heavy load आ रहा है तो यह जल जाएगा ठीक है तो यह protection के लिए भी यूज होता है तो यह हो गया आपके general diode ठीक है next अपा यह जो है आपकी slavers भी tripli का यह complete हो चुका है कुछ ऐसे topic अगर कोई बीच में रह गया होगा तो अपको उसको कड़ते जाएंगे साथ की साथ आज के लिए इतना ही thank you